तो दोस्तों, आज की इस video में बात करेंगे FD and RD के बारे में, Fixed Deposit और Recurring Deposit के बारे में। देखो, जॉब से रिलेटेड वीडियोस बहुत भी आते रहते हैं, कई लोगों को वीडियोस से जॉब भी मिली है, क्योंकि मेरे पास पर्सनल मैसेजेस आते हैं उनके। तो जब आपकी जॉब लग जाती है, पैसे आने लग जाते हैं, इसके बाद अब बात आती है सेविंग्स की। तो देखो, देखो दोस्तों, मैं एक सिंपल और इजी वे बताता हूँ और इसको लास्ट में मैं बताऊंगा कि म्यूचुअल फंड, stock market या बाकी एल आई सी वगैरह बाकी चीज़ों से ये बेटर क्यों है। तो इसी की ऊपर आज बात करेंगे। तो देखो दोस्तों, FD क्या होता है, Fixed Deposit, और RD क्या होता है कि Recurring Deposit. अब FD में हम क्या करते हैं, नॉर्मली जो बैंक का रेट होता है वो छः से सात परसेंट, साढ़े सात परसेंट, इसके आसपास आपको उसमें इंटरेस्ट मिलता है। कोई सी भी बैंक हो, नॉर्मली एक आपको छः से सात लाख के आसपास आपको उसमें इंटरेस्ट मिलेगा। तो फॉर सपोज अगर आपके पास एक साथ पचास हज़ार रुपये हैं, एक साथ एक लाख रुपए हैं, तो आप उसकी FD ओपन करवा सकते हो। ठीक है, आपने एक साथ दे दिया, मतलब आपको छः से सात परसेंट आपने उसका कोई टेन्योर डिफाइन किया कि मुझे तीन साल के लिए ओपन करना है, एक साल के लिए, छः महीने के लिए, पाँच साल या दस साल तक आप FD करवा सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं रिकरिंग अमाउंट की। कई बार होता है कि हम लोग पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की जॉब कर रहे होते हैं और उतना सेव नहीं हो पाता नेक्स्ट वन ईयर और टू ईयर में, तो क्या कर सकते हैं कि हम RD में जमा कर सकते हैं। वो आप खोल सकते हो बैंक में ही, अगर इंटरनेट बैंकिंग आप यूज़ करते हो उसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है, वहाँ से जाके आप अकाउंट खोल सकते हो, जिसमें आप एक हज़ार रुपये, पंद्रह सौ या दो हज़ार रुपये आप ईजिली सबमिट कर सकते हो, जो कि एक आपके लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही ज़्यादा ये बेनिफिट होते हैं। अब मैं आप बताता हूँ कि बाकी चीज़ों से ये अलग क्यों हैं। आ, जैसे म्यूचुअल फंड, I know कि इसमें इतना इंटरेस्ट नहीं मिलता है, अगर आप म्यूचुअल फंड वगैरह में और भी invest करते हो तो उसमें और भी अच्छा खासा आपको इंटरेस्ट मिलता है, जो कि FD और RD में नहीं मिलता है। बट होता क्या है कि जैसे आप फॉर सपोज stock market में लगा रहे हो, share market में लगा रहे हो या म्यूचुअल फंड में लगा रहे हो, तो उसमें होता क्या है जो म्यूचुअल फंड वगैरह होते हैं, ये एक ऐसी करेंसी है जिसमें आप ये नहीं बोल सकते हो कि अगले एक साल में प्राइस हाई जाएगा, अगले छः महीने में प्राइस हाई जाएगा या अगले एक दो साल में प्राइस उसका घट जाएगा। फॉर सपोज आपने एक लाख रुपए लगाया और आपको नीड है, एक साल बाद आपको कोई सडनली काम पड़ गया, एक साल बाद आप पैसे लगाओगे, हो सकता है वो एक लाख रुपए आप का आपका अस्सी हज़ार में ले, हो सकता है सत्तर हज़ार पे हो उस टाइम, हो सकता है नब्बे हज़ार पे हो, और ये भी हो सकता है, हो सकता है वो डेढ़ लाख पे भी हो, हो सकता है एक लाख बीस हज़ार पे भी हो। और FD में वही क्या होता है या RD में क्या होता है कि फॉर सपोज अगर आपने एक साल के लिए उसमें invest किया है कि एक साल के लिए मुझे FD करनी है और एक साल बाद आपको पैसे की रिक्वायरमेंट हुई, आप FD को ब्रेक कर सकते हो और आपको इंटरेस्ट के साथ वो पैसा आपको वापस मिलेगा, जितना एक लाख पे आपको छः से सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलने वाला था। अभी यहाँ पे भी एक कंडीशन होती है कि अगर प्री मेच्योर FD आप ब्रेक करते हो, मतलब एक साल के लिए आपने की थी और उसके छः महीने बाद आपको ज़रूरत पड़ जाती है, उसको अगर आप ब्रेक करते हो तो हो सकता है नहीं, वो होता है कुछ पैसा आपका वो बैंक डिडक्ट कर लेती है, कुछ पैसा वो बैंक आपका काट लेती है, point five percent, point zero five percent sorry इतना होता है जो काट लेती है। मतलब एक लाख में आपका आराम से पंद्रह सौ के आसपास कुछ बैलेंस होगा जो डिडक्ट हो जाएगा। बाकी एक चार्जेस और होते हैं बैंक के इंटरेस्ट में मिनिमम या मैक्सिमम वो माइनस करते हैं, जो कम होता है वो इंटरेस्ट आपको देते हैं। बट म्यूचुअल फंड से या Stock Market वगैरह से कहीं काफ़ी अच्छा है। एक FD में आपको auto sweep का भी ऑप्शन मिलता है कि वो बैंक में आप ऑप्शन अवेल कर सकते हो। डिफाइन कर दिया कि अगर मेरे अकाउंट में बीस हज़ार से ज़्यादा बैलेंस होता है तो ऑटोमेटिकली उसकी FD हो जाए। तो ये auto sweep का भी ऑप्शन है। मैं नेक्स्ट video में आपको बताऊंगा एग्जैक्टली कि auto sweep काम कैसे करता है और होता क्या है और इसके फ़ायदे क्या होते हैं या एडवांटेज या डिसएडवांटेज क्या होते हैं, पूरा ब्रीफ में discuss करेंगे। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.